Hello everyone, welcome to MTV kitchen. मेरा नाम है वंदना।
आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ मटर की कचौड़ी, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं, बिल्कुल मार्केट जैसी फूली फूली और खस्ता हमारी कचौड़ी बनके तैयार हो रही है। जैसे कि मटर का सीज़न चल रहा है तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो को पूरा फॉलो कीजिएगा। वीडियो में मैंने सारी टिप्स और ट्रिक्स शेयर करे हैं, ताकि आप भी बिल्कुल मार्केट जैसी मटर की कचौड़ी अपने घर पर ईजिली बना सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मटर की कचौड़ी बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक चॉपिंग बोल लिया है। इसमें मैं ऐड करूँगी मटर। तो यहाँ पर मैंने एक कप मटर लिए हैं। आप इस रेसिपी में ताज़े मटर भी यूज़ कर सकते हैं और फ्रोज़न मटर भी यूज़ कर सकते हैं। साथ ही मैं इसमें डालने वाली हूँ अनियन। अनियन इस रेसिपी में बिल्कुल ऑप्शनल है, आप इसे अवॉइड भी कर सकते हैं, बट मैं हल्का सा क्रंच देने के लिए इसको ऐड कर रही हूँ। तो अब हम इसको दरदरा सा पीस लेंगे। तो ये देखिए, मैं आपको इसका टेक्सचर दिखाती हूँ किस तरह का टेक्सचर रखना है आपने इसका। इसका आपको फाइन पीस नहीं बनाना, हल्का सा दरदरा ही रखना है। तो ये देखिए, इस तरह का टेक्सचर होना चाहिए इसका। तो अब हम इसकी स्टफिंग बनाना स्टार्ट करते हैं। स्टफिंग बनाने के लिए मैंने गैस पे एक पैन रखा है और इसमें एक चम्मच कुकिंग ऑयल डाला है जो गर्म हो चुका है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक चुटकी हींग। साथ ही इसमें जाएगा जीरा, तो एक चम्मच इसमें हम जीरा ऐड कर देंगे। साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ सौंफ, जो हरी सौंफ होती हैं आप सब जानते होंगे, वो ऐड कर देंगे इसमें। तो फ्राई कर लेंगे इसको। तो जीरा और सौंफ हमारे फ्राई हो चुके हैं अच्छे से। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक बड़ा चम्मच बेसन का। हलवाई लोग भी जो कचौड़ी बनाते हैं उसकी स्टफिंग में बेसन ऐड करते हैं, तो वही रेसिपी मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो अब हम बेसन को थोड़ा सा कुक कर लेंगे, जब तक इसमें से अच्छी सी खुशबू आने लगेगी तब तक हम इसे भून लेंगे। तो ये देखिए, बेसन में झाग सी बन गई है। इट मीन्स कि बेसन हमारा कुक होना स्टार्ट हो गया और इसने घी को अब्जॉर्ब कर लिया है। तो ये देखिए, इसको हम तब तक कुक करेंगे जब तक इसमें से अच्छी सी खुशबू आने लगेगी। ज़्यादा ओवर कुक हमने इसे नहीं करना, मतलब कि डार्क कलर हमने इसका नहीं करना ज़्यादा। तो ये देखिए, बेसन हमारा कुक हो रहा है और हल्का सा कलर भी इसका चेंज हो गया है। बस इससे ज़्यादा हम इसे कुक नहीं करेंगे। अब हम इसमें मटर ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर मैं इसमें मटर और अनियन ऐड कर रही हूँ जो हमने क्रश करके रखा था। अब हम इसको मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ बारीक कटी हुई हरी मिर्च और साथ ही मैं इसमें ऐड कर रही हूँ ग्रेट करा हुआ अदरक। अदरक को मैंने ग्रेट करके रखा हुआ है। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा गार्लिक भी ऐड कर सकते हैं अगर आप गार्लिक खाना पसंद करते हैं तो। तो मिक्स कर लेते हैं इसको। अब हम इसमें ड्राई मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले मैंने इसमें लाल मिर्च का पाउडर डाला है, फिर इसमें जाएगा अमचूर का पाउडर, नमक डाल देंगे अकॉर्डिंग टू योर टेस्ट. साथ ही इसमें जाएगा धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर डाल देंगे।
और लास्ट में मैंने इसमें डाला है गरम मसाला। तो सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसके इंग्रेडिएंट्स की लिस्ट मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दूँगी, तो आप वहाँ से भी चेकआउट कर सकते हैं। तो ये देखिए सभी मसालों को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। आप देख सकते हैं स्टफिंग का कलर बहुत सुंदर आ रहा है। और अब इसमें लास्ट में मैं ऐड करने वाली हूँ कसूरी मेथी। इससे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है हमारी स्टफिंग का। तो इसको मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। अब दो से तीन मिनट के लिए हम इसको भून लेंगे अच्छे से, ताकि जो मटर हमने इसमें डाली है उसका कच्चापन चला जाएगा और जितने भी हमने इसमें मसाले ऐड किए हैं वो अच्छे से मिक्स हो जाएँगे, वो अच्छे से फ्लेवर आएगा स्टफिंग का और स्टफिंग हमारी ड्राई भी हो जाएगी। तो स्टफिंग हमारी रेडी है, इसको हम ठंडा होने के लिए रख देते हैं। गैस को मैंने ऑफ़ कर दिया है। अब हम डो बनाएँगे। तो यहाँ पर मैंने दो कप मैदा लिया है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ आधा चम्मच नमक। साथ ही इसमें मैं ऐड कर रही हूँ एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा। इसे एकदम हमारी खस्ता कचौड़ी बन के रेडी होगी। साथ ही मैं इसमें थोड़ी सी अजवाइन भी ऐड कर रही हूँ। अब हम इसमें मोयन डालेंगे जो मैंने देसी घी का लिया है, जिसको मैंने मेल्ट करके रखा हुआ था, तो इसको भी मिक्स कर देंगे। तो सभी इंग्रेडिएंट्स को हाथों से पहले अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि जो हमने इसमें मोयन डाला है वो अच्छे से मिक्स हो जाए मैदे के साथ। आप पानी डालने की जल्दी बिल्कुल भी मत कीजिएगा। तो कचौड़ी बनाने के लिए जो मोयन आपने इसमें डालना है वो आप घी का ही डालिएगा, रिफाइंड का मत डालिएगा। घी के मोयन से बहुत ही बढ़िया कचौड़ी आपकी रेडी होगी। तो ये देखिए बाइंड हो रहा है हमारा जो डो था। It means कि जो हमने इसमें घी डाला है वो बिल्कुल परफेक्ट है। अगर आपका इस तरह से डो बाइंड ना हो तो आप इसमें थोड़ा सा घी और ऐड कर लीजिएगा। तो अब हम इसमें धीरे धीरे पानी ऐड करते हुए इसका डो बनाएँगे। सेमी टाइट सा डो बनाना है हमने, बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं होना चाहिए। सेमी टाइट सा बनाएँगे क्योंकि फिर हम इसे रेस्ट करने के लिए रखेंगे तो बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा हमारा डो कचौड़ी बनाने के लिए। तो ये देखिए आप देख सकते हैं वीडियो में मैं धीरे धीरे इसमें पानी ऐड कर रही हूँ और इसी तरह से हम इसका डो रेडी कर लेंगे। तो ये देखिए कचौड़ी का डो हमारा बनके तैयार है। मैं आपको इसका टेक्सचर भी दिखाऊंगी कितना सॉफ्ट और कितना हार्ड रखा है मैंने। थोड़ा सा ऑयल अप्लाई किया है इसके ऊपर। तो ये देखिए आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर किस तरह का है। ये देखिए आप देख सकते हैं किस तरह का टेक्सचर रखा है मैंने डो का। अब हम इस डो को कवर करके रेस्ट करने देंगे लगभग 15 से 20 मिनट के लिए। उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ। 15 से 20 मिनट हो चुके हैं, चेक कर लेते हैं डो को। हाथों में थोड़ा सा ऑयल लगाया मैंने। अब हम इस डो को नीट करेंगे। तो मैंने किचन काउंटर को क्लीन कर लिया है जिस पे मैं इस डो को क्लीन करूँगी। ये देखिए इस तरह से मसल लेंगे इसको अच्छे से। अब हम इसको टू पार्ट्स में डिवाइड कर लेते हैं पहले।
अब हम इसका एक एक पार्ट यूज़ करेंगे और इसकी एक लोक सी बना लेंगे, क्योंकि फिर हम इसकी पेड़ियाँ रेडी करेंगे। तो ये देखिए, इसको मसल के मैंने इसकी एक लोक सी बना ली है। अब हम इसमें से पेड़ियाँ कट कर लेते हैं। जितने भी साइज़ के आपको कचौड़ी बनानी हो, छोटे साइज़ की, बड़े साइज़ की, जैसी भी आपकी इच्छा हो। तो ये देखिए, यहाँ पर मैंने पेड़ियाँ भी इसकी रेडी कर ली हैं। इसको भी नीट कर लेते हैं अच्छे से, इस तरह से। तो इस तरह से सारी पेड़ियाँ मैं रेडी कर लेती हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए, जो दूसरा पार्ट था डो का, उसकी भी मैंने पेड़ियाँ बना के रेडी कर ली हैं। सारी पेड़ियाँ हमारी बन के रेडी है। अब हम स्टफिंग देख लेते हैं। स्टफिंग भी हमारी ठंडी हो चुकी है अच्छे से। अब हम क्या करेंगे, स्टफिंग की भी थोड़ी सी बॉल्स बना लेंगे। ये देखिए इस तरह से, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं। तो जितनी हमने पेड़ियाँ बनाई हैं उतनी हम इसकी बॉल्स भी रेडी करके रख लेंगे। बॉल्स बनाने से क्या होगा, आप जब कचौड़ी बनाएंगे तो आपको स्टफ़ करने में बहुत ही आसानी होगी। वैसे तो आप बिना बॉल्स बनाए भी इसकी स्टफिंग कर सकते हैं, बट वो बिखरी बिखरी सी रहेगी, आपको उसे लॉक करने में प्रॉब्लम होगी। अगर आप इस तरह से बॉल्स रेडी कर लेंगे तो आप बहुत आसानी से कचौड़ी को स्टफ़ कर पाएंगे। तो कचौड़ियाँ बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा ऑयल लिया है, तो एक पेड़ी ले लेते हैं। मैं आपको दो तरह से कचौड़ी को स्टफ़ करना बताऊंगी। तो पहले हम बेलन की मदद से इसको थोड़ा सा बेल लेंगे। ये देखिए इस तरह से। अब हम इसको हाथों पे रखेंगे, एक बाउल की शेप देंगे। अब जो हमने स्टफिंग रेडी करके रखी थी वो हम इसमें रखेंगे और इसको लॉक करते जाएंगे, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं। ये देखिए इस तरह से अच्छे से हमने इसको लॉक करना है। आप इसमें बिल्कुल भी लापरवाही मत कीजिएगा, क्योंकि ऑयल में जाने के बाद इसके फटने का डर रहता है। अगर आपकी कचौड़ी अच्छे से लॉक नहीं होगी तो ये फट भी सकती है। तो आप इसे अच्छे से लॉक कीजिएगा प्रेस करके, और हाथों से दबा के हम इसको कचौड़ी की शेप दे देंगे। ये देखिए इस तरह से। तो एक कचौड़ी हमारी बनके तैयार है, आप देख सकते हैं बहुत ही सुंदर दिख रही है ये। अब मैं आपको दूसरे मेथड से कचौड़ी स्टफ़ करना बताऊंगी। तो अब हम बेलन की मदद नहीं लेंगे, हम हाथों की मदद से ही कचौड़ी को स्टफ़ करेंगे। जो इसका कॉर्नर्स है उसको हम पतला करते जाएंगे प्रेस करते हुए। ये देखिए इस तरह से, और एक कटोरी सी बना लेंगे हाथों से ही। ये देखिए एक हमारी छोटी सी कटोरी बन के रेडी होगी। अब हम इसमें स्टफिंग वाली बॉल रखेंगे और इसको भी लॉक करते जाएंगे। अंगूठे की मदद से स्टफिंग को प्रेस करते जाएंगे और साइड में से जो हमारा डो है उसको लॉक करते जाएंगे, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं। आपने इसको अच्छे से लॉक करना है पिंच करते हुए, जैसे कि मैं वीडियो में दिखा रही हूँ आपको। तो ये ये जो एक्स्ट्रा पार्ट है इसको भी हम इसी में ही फोल्ड कर देंगे, हाथों से प्रेस कर देंगे अच्छे से। तो ये हमारी दूसरी कचौड़ी भी स्टफ़ हो गई है। तो आपकी इच्छा है अगर आप बेलन की मदद से स्टफ़ करना चाहते हैं वैसे भी कर सकते हैं। तो सारी कचौड़ियाँ स्टफ़ कर ली हैं मैंने, थोड़ी सी अभी रहती हैं वो हम बाद में कर लेंगे, पहले इसको फ्राई कर लेते हैं।
तो फ्राई करने के लिए मैंने गैस पे ऑयल रख दिया है गरम करने के लिए। ऑयल को आप पहले अच्छे से गरम कर लीजिएगा, उसके बाद गैस को बिल्कुल लो कर दीजिएगा। उसके बाद आप इसमें कचौड़ी ऐड कीजिएगा। फ्राई करते हुए आपको ये बात बिल्कुल ध्यान रखनी है कि आपको कचौड़ी को हाई फ्लेम पे फ्राई नहीं करना, नहीं तो आपकी कचौड़ियाँ अंदर से कच्ची रह जाएँगी और ऊपर से डार्क कलर की हो जाएँगी और बिल्कुल सोगी सोगी सी बनेगी, बिल्कुल भी खस्ता नहीं बनेगी, क्रिस्पी नहीं बनेगी। तो इस चीज़ का आप खास ध्यान रखिएगा। लो टू मीडियम फ्लेम पर ही आपने कचौड़ियों को फ्राई करना है और आप देख सकते हैं ये फूल के थोड़ी सी ऊपर को आ गई हैं। अब हम इसको पलटेंगे। तो कचौड़ी को फ्राई करते हुए आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना है, तभी आपकी जो कचौड़ी है बिल्कुल बाज़ार जैसी एकदम खस्ता, एकदम क्रिस्पी, बहुत ही बढ़िया कचौड़ी आपकी बन के रेडी होगी। जैसे कि आप वीडियो में देख रही हैं, कोई भी कचौड़ी हमारी फटी नहीं है क्योंकि हमने इसे अच्छे से लोक किया था। अब हम इसको अलट पलट करके गोल्डन ब्राउन कलर आने तक फ्राई कर लेंगे और आप देख सकते हैं सारी कचौड़ियाँ हमारी फूल रही हैं और ये देखिए बहुत ही सुंदर दिख रही हैं। तो इसको बस अलट पलट करना है हमने और लो टू मीडियम फ्लेम पे हम इसे गोल्डन ब्राउन कलर आने तक फ्राई करते रहेंगे और आप देख सकते हैं कलर इसका चेंज होना स्टार्ट हो गया है और सारी कचौड़ियाँ हमारी फूल रही हैं, आप देख सकते हैं। और आप जिसमें लेयर्स देख रहे हैं ना, ये देखिए मैं आपको पास से दिखाती हूँ। तो इस लेयर से साफ पता लग रहा है कि जो हमारी कचौड़ी है कितनी खस्ता बनने वाली है। मार्केट में जो कचौड़ियाँ बनती हैं उन्हीं उनका भी यही टेक्सचर होता है। ये देखिए आप देख सकते हैं एकदम फूली फूली कचौड़ियाँ हमारी बन के रेडी हो रही हैं। ये देखिए आप इसके लेयर्स भी देख सकते हैं और जो हमने इसमें स्टफिंग बनाई है वो भी बड़ी मज़ेदार है। तो हमारी कचौड़ियाँ फ्राई हो चुकी हैं, इनको निकाल लेते हैं फटाफट से। तो जो बाकी की कचौड़ियाँ बनी थी वो भी मैंने बना के रेडी रखी हैं, इनको भी फ्राई कर लेते हैं। तो ये देखिए ये हमारी सारी कचौड़ियाँ बनके तैयार हो रही हैं। आप देख सकते हैं सारी कचौड़ियाँ हमारी बहुत ही सुंदर भी दिख रही हैं और आप देख सकते हैं कोई भी कचौड़ी हमारी फटी नहीं है। तो छोटी-छोटी बातों का आप भी ध्यान रखिएगा और आपकी भी कचौड़ियाँ बहुत ही बढ़िया बनने वाली हैं। कोई भी क्वेरी हो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं सारी कचौड़ियाँ हमारी बहुत ही बढ़िया बन के रेडी हुई हैं, अच्छे से लोक हैं। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मैंने इसको आलू की सब्ज़ी के साथ सर्व किया है। तो आशा करती हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना ना भूलिएगा। Thank you for watching M T B kitchen.